Hello guys and welcome back to the channel and I hope आप सब लोग काफी ज्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों किया मोटर्स यानी कि किया जो है भाई हिस्ट्री क्रिएट करने वाली है। किया एक ऐसी कंपनी बन जाएगी जिसके पास दो कॉम्पैक्ट एसयूवी हो जाएंगी। हमने रिसेंटली KIA SYROS पे एक वीडियो बनाई थी जहां पर थोड़ी सी क्लैरिटी नहीं थी, पर अब वो क्लैरिटी आ चुकी है। बड़ी बड़ी ऑटोमोबाइल वेबसाइट्स ने और बड़े बड़े मीडिया हाउसेस ने कंफर्म कर दिया है कि KIA SYROS जो आ रही है वो एक्स्टर या पंच के साइज की ना होके सोनेट और सेल्टोस के बीच की एक कड़ी बनेगी। सो बेसिकली देखा जाए तो अब किया के पास दो कॉम्पैक्ट एसयूवी हो जाएंगी, सोनेट एंड syros. 19 दिसंबर को इस कार का अनवील होने वाला है दोस्तों, और अभी जो एग्जीबिशन आएगी इंडिया एक्सपो की, सो जनवरी में ये शोकेस हो जाएगी और मेरे ख्याल से जनवरी एंड या फेब में ही इस कार की डिलीवरीज जो है स्टार्ट होने वाली है। इस कार को लेके बहुत सारी अपडेट्स है मेरे पास, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। चैनल पे अगर आप नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब। Let's go.
नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। I hope सारे शेयर बढ़िया होंगे।
सो जैसा मैं आपको बता रहा था कि किया पहली कंपनी बनती है जिसने ये स्टेप लिया है कि अपने पोर्टफोलियो में दो कॉम्पैक्ट एसयूवी कर लेना। तो अब इमेजिन करो यार, मतलब मैं ऐसे ही सोच रहा था क्या ये पॉसिबल है कि भाई मारुति के पास भी ब्रेजा की जैसी एक और कार आ जाए, फिर टाटा नेक्सॉन के जैसी एक और आ जाए, फिर 3XO की जैसी भी एक और आ जाए।
इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक।
अब ये सारी आएंगी या नहीं आएंगी एक और, ये तो बात की बात है, बट क्योंकि आपको पता है हुंडई और किया जो है सिमिलर तरीके से काम करता है, सो एक चीज जरूर मुझे लगता है कि एक वेन्यू जैसी कार अब हुंडई के पास भी डेफिनेटली आ जाएगी। अब कुछ लोगों को हो सकता है दोस्तों ऐसा लगे कि नहीं यार हमें तो लगता है कि ये पंच और एक्सटर के साइज की ही होगी। मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूं जिससे आपको भी क्लैरिटी आ जाएगी कि नहीं भाई ये एक कॉम्पैक्ट एसयूवी ही आएगी प्रॉपर। उसका पहला रीजन ये है दोस्तों कि इसके अंदर आपको पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलेगी। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि पैनोरामिक सनरूफ जो है देखो पंच के साइज की कार में ना आ नहीं सकती है, कोई सेंस ज्यादा बनता नहीं है। दूसरी चीज, यहां पर आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन भी देखने को मिलेगा, ये कंफर्म हो चुका है। अब दोस्तों आप किसी भी ब्रांड में चले जाओ, कोई भी छोटी कार माइक्रो एसयूवी जो है आपको डीजल में नहीं मिलेगी। सो अगर डीजल यहां पर आ रहा है तो डेफिनेटली ये सोनेट और वेन्यू के साइज की कार ही होने वाली है। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो 1.5 लीटर का इंजन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ये वही इंजन है जो आपका वेन्यू में भी यूज हुआ हुआ है, क्रेटा में भी आता है, अल्कजार में भी आता है और साथ ही में आपका ये सोनेट में भी आता है। 115 HP and 250 Newton metre का टॉर्क ये इंजन आपको जनरेट करके देने वाला है। 6 स्पीड मैनुअल और साथ ही में टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक में भी syros आपको देखने में मिलने वाली है। दोस्तों आपको पता ही है कि वेन्यू और सोनेट दोनों में ना 1.2 लीटर का इंजन भी आता है, 4 सिलेंडर जो अपना है। पर इस बार यहाँ पे एक बहुत मेजर अपडेट भी है। पहले मैं आपको बता दूं कि 1 लीटर का टर्बो इंजन आपको यहाँ पे कंफर्म देखने को मिलेगा। ये जो 1 लीटर का टर्बो इंजन है ये 120 HP and 170 Newton metre का टॉर्क जनरेट करता है। तो यानी कि अगर आप एक बहुत शानदार इंजन ढूंढ रहे थे और आपको Kylaq पसंद आई थी, बट कहीं ना कहीं आपके माइंड में थोड़ी सी शंका है कि यार फॉक्सवैगन ग्रुप की कार है, महंगी पड़ सकती है। तो यहाँ पे डेफिनेटली आपके पास एक और चांस आ चुका है, क्योंकि भाई ये जो कार है ना syros, ये मिनी कार्निवल की तरह लगने वाली है आपको। तो लुक्स के मामले में बहुत ज्यादा अमेजिंग और कूल होगी। अब इससे पहले मैं आपको 1.2 लीटर इंजन के बारे में बताऊं, एक बार बात कर लेते हैं कार की सेफ्टी को लेके भी। अगर हम kia syros की बात करें तो बेस मॉडल से आपको 6 एयरबैग्स यहाँ पे ऑफर होंगे, साथ ही में traction control, hill hold, ABS with EBD, I mean ऐसे काफी सारे फीचर्स जो बेसिक आजकल नेसेसरी हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। पर अगर हम बात करें कि क्या ये car 5 star global NCAP level की कार होगी, तो जी नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता है। उसका रीजन ये नहीं है कि भाई कि तुम्हें कैसे पता टेस्ट थोड़ी हुआ है इस कार का। उसका रीजन ये है दोस्तों, एक ब्रांड वैल्यू भी होती है। अगर आप किया का पूरा पोर्टफोलियो छान मारोगे ना, आपको एक भी कार नहीं मिलेगी जो उनके पास 4 या 5 स्टार कार हो। सो, उस बेसिस पे मैं आपको ये बोल रहा हूं कि मुझे नहीं लगता कि ये 5 स्टार लेवल की कार होने वाली है। हालांकि देखो, कार बायर्स जो होते हैं दोस्तों, अलग अलग तरीके के कार बायर्स होते हैं। अगर हम क्रेटा की बात करें, क्रेटा भी उतनी अच्छी स्ट्रॉन्ग मेटल क्वालिटी या फिर हैवी बिल्ड की कार नहीं है, उसका भी कोई 5 स्टार नहीं है, but Creta is one of the top selling car. So यहां से आपको क्रेज का आइडिया लग जाएगा कि वो आपकी मेंटालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप सेफ्टी की तरफ जाना चाहते हो या फिर नहीं जाना चाहते हो। अब आते हैं भाई सबसे इंपॉर्टेंट बात पे। इस कार का जो प्राइस होगा ना भाई, सोनेट और वेन्यू की तरह आपको ऐसा नहीं होगा कि 8-9 लाख रुपए के आसपास देखने मिल रही है। ये मुझे लगता है कि तकरीबन आपका जो है ना भाई, इसकी जो स्टार्टिंग 10 लाख रुपए के आसपास होगी। उसका रीजन ये है कि syros के अंदर 1.2 लीटर का कोई अपडेट नहीं आया है, यानी कि 1.2 लीटर इंजन का बिल्कुल ही यहाँ पे खत्म होने का मामला है। ये 1 लीटर टर्बो और साथ में 1.5 लीटर का जो है आपको डीजल इंजन ऑफर करने वाली है। सो वेन्यू और सोनेट के प्राइसेस लोअर रेंज से इसलिए स्टार्ट हो जाते थे क्योंकि वहां पर ये लोग जो है आपको 1.2 लीटर का एन इंजन दे रहे थे। अब वहां पे देखो कभी-कभी ना वो आपको अंडर पावर भी डेफिनेटली लगी होगी कार, अगर आपने दोनों कार्स चलाई हैं 1.2 लीटर, पर यहाँ पे अब आपको 1 लीटर टर्बो और 1.5 डीजल है, तो अंडर पावर तो एक आपको बिल्कुल भी नहीं लगने वाली है और प्राइसेस थोड़े से हाइक होके आएंगे। अब दोस्तों मैं आपको एक चीज यहाँ पे क्लियर कर दूं कि जो syros है ना भाई, ये कार आते ही बहुत ज्यादा बवाल होने वाला है। उसका रीजन ये है, देखो किया सोनेट जो है ना ऑलरेडी बहुत अच्छा नंबर कर रही है, 8 से 10 हजार के बीच में इस कार की मंथली सेल जो है हो जाती है। सोनेट ऑलरेडी काफी अदर कार्स की सेल तो खाती ही है, वेन्यू की सेल भी खाती है, और जो कॉम्पैक्ट एसयूवी का सेगमेंट है ना हमारे देश में, आज की डेट में ज्यादातर लोग जो है ना one of the most demanded segment है ये। लोग कोशिश करते हैं कि यार मैं कम से कम भी ना 8-10 लाख के बीच में एक कॉम्पैक्ट एसयूवी ही ले लूं। तो पहली चीज तो यहाँ पे ना किया ने एक ऐसा स्टेप ले लिया है कि दो कॉम्पैक्ट एसयूवी अपने पास कर लिया है, तो उनके पोर्टफोलियो में दो ऑप्शन हो जाएंगे। अब मुझे नहीं पता कि दिमाग इन्होंने क्या सोचकर लगाया है, शायद इन लोगों ने ये सोचा हो कि यार इस सेगमेंट में तो काफी सेल होती है, तो अगर हम अपनी कार को दो कर लें, यानी कि हम इसमें दो प्रोडक्ट आपको ऑफर करने लगे, तो हमारी सेल भी डेफिनेटली बढ़ जाएगी। सो इसीलिए जो मैंने शुरुआत में आपको बात बोली थी, फिर उस सेंस के हिसाब से देखा जाए तो ऑलरेडी मारुति ने ना यहाँ पे दिमाग तो लगा दिया था, क्योंकि फ्रॉन्क्स भी एक तरीके की कॉम्पैक्ट एसयूवी ही है।
पर हालांकि वो लगती नहीं है कॉम्पैक्ट एसयूवी जैसी, बट मारुति ऑलरेडी कहीं ना कहीं खेल रही थी कि मारुति है और नेक्सा है, समझ रहे हो। सुजुकी एरिना में आपको ब्रेजा मिल रही थी और नेक्सा में आपको जो है फ्रॉन्क्स मिल रही थी, और उस हिसाब से हुंडई जो है किया की पेरेंट कंपनी है, तो ऑलरेडी इनके पास भी दो तो थी कि यहाँ पे वेन्यू थी और सोनेट थी, पर यहाँ पर अब इन्होंने एक प्रोडक्ट अपना बढ़ा लिया है। तो मुझे लगता है भाई फिर ठीक है यार, फिर टाटा क्यों पीछे रहे, महिंद्रा क्यों पीछे रहे भाई, थ्री एक्सो की जगह फोर एक्सो भी कर दो, और साथ ही में भाई टाटा नेक्सॉन की जगह टाटा सैक्सॉन भी कर लिया। यार ये कैसा नाम मैंने सोच लिया भाई,
Sorry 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 sorry.
देखो ये फ्लो फ्लो में निकल गया, मैं कहना कुछ और चाह रहा था, मेरी भावनाएं समझ रहे हो। तो देखो इन शॉर्ट फिलहाल मुद्दा ये है, मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप अभी करंट ड्यूरेशन में अगले दो से तीन महीने में कॉम्पैक्ट एसयूवी खरीदने की प्लानिंग कर रहे हो तो ये कार बिल्कुल लॉन्चिंग स्टेट में है। अभी आपको आने वाले कुछ हफ्तों में ये कार की शक्ल प्रॉपर दिख जाएगी। इसका लॉन्च है भाई जनवरी में, और जनवरी एंड या फेब से डिलीवरीज स्टार्ट हो रही हैं। तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि देखो एक तो Kylaq के लिए जल्दी मत करो, इसी ड्यूरेशन में हो सकता है दो से तीन महीने में शायद आपको जो है फॉक्सवैगन टेरा भी अनवील हो जाए। तो चाहे आप Kylaq लो, टेरा लो या फिर syros लो, इन तीनों को एक बार चेक कर लो डेफिनेटली। पर अगर सेफ्टी को लेके आपके कंसर्न है, आपको सेफेस्ट कार चाहिए और बिल्कुल टॉप नॉच लेवल का इंजन चाहिए, तो उस केस में डेफिनेटली भाई आप syros या टेरा की तरफ जाना। पर अगर आपको उसके बीच की कोई गाड़ी चाहिए कि मैनेज करने में भी प्रॉब्लम ना आए, पॉकेट पे उतनी भारी भी ना पड़े, तो किया समहाउ ठीक है। बाकी अगर आपको बिल्कुल ही ऐसी कार चाहिए कि भाई सरदर्द चाहिए ही नहीं मुझे, मैंने कार खरीद ली, एक रुपया नहीं लगाऊंगा एक्स्ट्रा, खाली सर्विस का पैसा दूंगा, तो उस केस में भाई आपके पास दूसरे ऑप्शंस भी हैं, वहां पर आप जा सकते हो। लास्ट में बात कर लेते हैं भाई syros की डायमेंशंस को लेके। तो जैसा मैंने आपको बोला कि ये सोनेट के साइज की रहने वाली है, तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि इस बार इस कार की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी सही रहेगी, क्योंकि सोनेट की ग्राउंड क्लियरेंस काफी अच्छी है। तो एक चीज तो कंफर्म है कि 190 प्लस ग्राउंड क्लियरेंस आपको देखने को मिलने वाली है। अगर हम बात करें कार के व्हील बेस की, तो यहाँ पर थोड़ा सा मुझे लगता है कि शायद इस बार किया भी ना अपना व्हील बेस बढ़ा सकती है, क्योंकि इसमें पैनारोमिक सनरूफ दे रहे हैं। सो देर आर चांसेस कि वो व्हील बेस अपना बढ़ा लें, तो कार की जो एक ओवरऑल शेल के साथ कंपैटिबिलिटी बनेगी, मुझे लगता है पैनोरामिक सनरूफ की थोड़ी सी ज्यादा बेटर हो जाएगी। तो कम से कम भी अगर 2550 mm का या 2600 mm का व्हील बेस निकाल देते हैं तो 3XO को कंपीट कर सकते हैं, क्योंकि Nexon में भी टर्बो इंजन आता है बाय डिफॉल्ट, 3XO में भी, Kylaq में भी, टेरा में भी टर्बो ही आएगा, और साथ ही में syros में भी बाय डिफॉल्ट टर्बो ही आपको देखने को मिलेगा। बूट स्पेस को लेकर कोई मेजर इश्यूज नहीं आने वाले हैं। तो ओवरऑल जो है मैं आपको जनरली बता रहा हूँ, अदर देन सेफ्टी पैरामीटर वो आपको मतलब अच्छी मिलेगी, पर बहुत अच्छी नहीं मिलेगी, बिल्कुल टैंक लेवल वाली जो होती है। सो अगर बहुत अच्छी सेफ्टी चाहिए तो वो नहीं है, पर अगर आपको ऐसी कार चाहिए जो बहुत प्रीमियम आपको लगे, देखो इंटीरियर को लेके कोई कंप्लेंट नहीं है किया कि सर्विस हिस्ट्री हो गई या फिर ओवरऑल परफॉर्मेंस होगी कार की, कार के ड्राइविंग डायनामिक्स, इन चीजों को लेना कोई कंसर्न नहीं है, बस सेफ्टी यहाँ पे थोड़ा सा मैटर करेगा। सो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके रखना, आने वाले दिनों में सारे अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे टाइमली। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और दिन। Thanks for watching, bye bye, take care.